So hello guys, welcome to my YouTube channel Ritik technical support. इस वीडियो में हम आपको बताएंगे, आपने अपने डिवाइस में देखा होगा ट्रस्टेड डिवाइसेस का फीचर। तो बेसिकली ये फीचर क्या होता है पूरा डिटेल में हम आपको इस वीडियो में बताएंगे। ओके, वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप लोग हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल के आइकन को प्रेस कर लेना है। ट्रस्टेड डिवाइसेस, ठीक है, आपको ये जो फीचर है आप अपने डिवाइस की सेटिंग्स में जाइए और ये जो फीचर है आपको स्मार्ट लॉक में देखने को मिलता है। ठीक है, तो सिंपल हम यहाँ पे स्मार्ट लॉक ओपन कर लिए एंड यहाँ पे हमें अपना लॉक स्क्रीन का पासवर्ड डालना होगा। ठीक है, लॉक स्क्रीन का पासवर्ड जैसे ही डालेंगे हमें थर्ड ऑप्शन मिलेगा ट्रस्टेड डिवाइसेस का। ठीक है, सिंपल हम इस पर क्लिक करेंगे। इस पर क्लिक करने के बाद आपको काफ़ी कुछ एनिमेशंस में ही देखने को मिलेगा। लाइक जब आप अपने डिवाइस को कनेक्ट करते हैं स्मार्ट वॉच से, ए ट्रस्टेड डिवाइसेस पे आप लोग क्लिक करेंगे और आपको यहाँ पे हम पेयर न्यू डिवाइस पे क्लिक करते हैं और जब आप अपने डिवाइस को कनेक्ट करेंगे स्मार्ट वॉच से तो इसमें बेसिकली होगा क्या कि आपका फ़ोन अगर पॉकेट में है और आपका फ़ोन कनेक्टेड है स्मार्ट वॉच से तो आप डायरेक्टली अपने फ़ोन को अनलॉक कर सकते हैं स्मार्ट वॉच से। ठीक है, तो ये फीचर इस तरीके से काम करता है। सो टॉपिक इस कवर, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Jai Mata Di.